नमस्कार दोस्तों, हम बात करने जा रहे हैं Bigboss12 के deepak thakur के बारे में। बिग बॉस खत्म होते ही deepak thakur की चमकी किस्मत, तीन बड़ी फिल्मों के ऑफर्स आए उन्हें। Bigboss12 की ट्रॉफी भले ही deepak thakur नहीं जीत पाए हों, लेकिन वो 105 दिनों में लोगों के दिलों पर कब्जा जमा चुके हैं। इसका सबूत तब मिला जब deepak thakur फिनाले के बाद आम जिंदगी में लौटे। बिग बॉस के बाद deepak thakur अब आम से खास हो चुके हैं। बिग बॉस खत्म होते ही बदली बिहार के deepak thakur को एक साथ मिले तीन बड़ी फिल्मों के ऑफर्स मिल चुके हैं। बिग बॉस सीजन 12 का फिनाले खत्म होते ही deepak thakur को खतरों के खिलाड़ी सीजन 10 ऑफर हुआ है, तो वहीं उन्हें तीन बड़ी फिल्मों के ऑफर्स मिले हैं। दीपक को बिग बॉस के ही कंटेस्टेंट रहे केवी ने अपने प्रोडक्शन हाउस में बन रही फिल्म में गाने का ऑफर दिया। इस फिल्म का नाम हमें तुमसे प्यार इतना है और इस फिल्म के हीरो खुद केवी होंगे। केवी के अलावा sreesanth की पत्नी भुवनेश्वरी ने भी दीपक को फिल्म में काम करने का ऑफर दिया है। इसके अलावा धवन प्रोडक्शन हाउस से भी दीपक को ऑफर किया गया है और दीपक के पास रियलिटी शो का अगला सीजन भी है। ऐसे में इतना तो साफ है कि बिग बॉस के सभी 13 कंटेस्टेंट में से जिस कंटेस्टेंट को सबसे ज्यादा अगर किसी की किस्मत चमकी है तो वो है deepak thakur. deepak thakur की पॉपुलैरिटी का अंदाजा आप सभी इन चीजों से लगा सकते हैं कि लोग उनकी एक झलक पाने के लिए बेताब हैं। दीपक अपने गांव पहुंच चुके हैं और हर किसी से मिल रहे हैं। वो अपने सभी दोस्तों को गाना गाकर सुना रहे हैं, तो वहीं परिवार के साथ समय भी बिता रहे हैं। आपको बता दें कि deepak thakur bigg boss 12 यानी कि deepak thakur की पॉपुलैरिटी का अंदाजा आप इस बात से लगा लेंगे कि वो कितने ज्यादा प्रसिद्ध हो चुके हैं और कितने ज्यादा लोकप्रिय हैं कि लोग उनको, अ, एक झलक पाने के लिए या फिर उनको देखने के लिए बहुत ज्यादा इंतजार में है। deepak thakur bigg boss season 12 के तीन फाइनलिस्ट में से एक थे। deepak thakur 20 लाख रुपए लेकर फिनाले की रेस से बाहर हो गए थे। dipikakakkar ने बिग बॉस सीजन 12 की ट्रॉफी जीती, जबकि sreesanth दूसरे नंबर पर है। sreesanth पत्नी भुवनेश्वरी और शिल्पा शिंदे के पास पार्टी करते दिखे, तो वहीं dipikakakkar का घर से मर में जोरदार स्वागत हुआ, जिसको देखकर वो बहुत ज्यादा इमोशनल हो गई थी, बहुत ज्यादा खुश हो गई थी। लेकिन इतना तो तय है कि जितने भी कंटेस्टेंट थे उनमें से जो deepak thakur का सफर था वो बहुत ज्यादा पसंद किया गया है और लोग उन्हें देखने के लिए और उनकी एक झलक पाने के लिए लोग बहुत ज्यादा इंतजार कर रहे हैं। और कहीं ना कहीं उन्होंने जो इतना अच्छा सफर तय किया है Bigboss12 के घर में, शायद उसी की वजह से आज उनके पास इतने बड़े बड़े ऑफर्स आ रहे हैं, इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स उनको दिए जा रहे हैं। तो अगर आप इस चीज़ से अग्री करते हैं या फिर आप मेरी बात से बिल्कुल सहमत हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें और deepak thakur के बारे में कुछ लिखें। Thank you so much, keep watching Todez for more news. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसके साथ साथ Todez की ऐप को जरूर डाउनलोड करें। धन्यवाद।